आइए समझते हैं क्या मतलब होता है Cardiac Cycle का। Cardiac Cycle का सिंपल सा मतलब होता है, जैसे सपोज कीजिए कि heart के अंदर एक बार कंट्रैक्शन हुआ, फिर रिलैक्सेशन हुआ, फिर कंट्रैक्शन होने जस्ट जा रहा है, इसे कहा जाता है एक Cardiac Cycle। या इस चीज़ को हम कुछ इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि heart के ventricles के अंदर एक बार रिलैक्सेशन हुआ, फिर कंट्रैक्शन हुआ, फिर रिलैक्सेशन होने जा रहा है, तो इसे भी हम एक Cardiac Cycle कहेंगे। अब Cardiac Cycle के अंदर टोटल तीन इवेंट होते हैं। सबसे पहले क्या होता है कि Atria के अंदर कंट्रैक्शन होता है, उसे आर्ट्रियल सिस्टोल कहा जाता है, जिसका ड्यूरेशन 0.1 सेकंड होता है। उसके बाद ventricles के अंदर कंट्रैक्शन होता है, उसे ventricle systole कहा जाता है, जिसका ड्यूरेशन 0.3 सेकंड होता है। और Atria और ventricle दोनों का साथ में रिलैक्सेशन होता है, इसलिए इस स्टेप को ज्वाइंट डायस्टोल कहा जाता है, क्योंकि डायस्टोल का मतलब रिलैक्सेशन होता है और इसका जो ड्यूरेशन होता है 0.4 सेकंड होता है। इस हिसाब से हम बोल सकते हैं कि जो Cardiac Cycle होगा वो 0.8 सेकंड का होता है। ओके।